Hello students, welcome to our channel iPaper Classes. तो कैसे हैं आप सभी? सभी को मेरा नमस्कार, राधे राधे। तो चलिए दोस्तों, काफ़ी टाइम से दोस्तों कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर उत्तर प्रदेश के लिए कोई स्पेशल क्लास प्रोवाइड करा दीजिए। तो उसी के रिगार्डिंग दोस्तों मैं आपके लिए एक सेशन लेके आ चुका हूँ। और ये दोस्तों हमने सीरीज दोस्तों टीम के साथ पूरा डिस्कस करके और आपके लिए दोस्तों हम इसको लेके आ रहे हैं Uttar Pradesh exam special series, जिसमें दोस्तों हम कर रहे होंगे लाइव टेस्ट। और वो लाइव टेस्ट दोस्तों किस तरीके से होगा मैं आपको बताऊंगा। सामान्य ज्ञान दोस्तों हम इसमें सारे का सारा दोस्तों आपके जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे हुए हैं आपकी प्रीवियस ईयर एग्जाम में, तो उसी के रिगार्डिंग दोस्तों कंप्लीट सेशन आपका तैयार किया गया है, जिससे आपकी दोस्तों प्रैक्टिस हो जाए। भाई क्या हो जाए दोस्तों, आपकी प्रैक्टिस हो जाए ज्यादा से ज्यादा। तो फाइनली दोस्तों ये जो कंटेंट होगा आपको दोस्तों डेली मिलेगा, मैं आपको बता दे रहा हूं। और इसकी पीडीएफ सब कुछ दोस्तों आपके लिए प्रोवाइड कराई जाएगी। तो आप सभी लोग अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन को और भी बेस्ट कर सकते हैं हमारे साथ में दोस्तों ज्वाइन होकर। तो फाइनली दोस्तों आज आप, आ, आपकी सभी परीक्षा में जो पूछे गए क्वेश्चन है वो वाले भी और जो पूछे जाते हैं वो भी, तो उसी के रिगार्डिंग दोस्तों आपका सेशन है। इसमें दोस्तों आपके करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन भी इंक्लूड करूंगा, बाकी यूपी जीके में पूछे हुए क्वेश्चन है उनको भी इंक्लूड करेंगे। और साथ में दोस्तों आपके जितने भी आपके इंडिया के रेस्पेक्ट में पूछे जाते हैं उन क्वेश्चन को भी हम इसमें दोस्तों ज्वाइन कर लेंगे। तो एड ऑन कर रखे हैं दोस्तों सभी तरीके के क्वेश्चन आपके। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो सेशन है आपका कौन कौन से एग्जाम के पर्पज से भी इंपॉर्टेंट रहेगा, आपके आने वाली परीक्षा जो भी है दोस्तों, लेखपाल की हो, चाहे वो वीडियो की हो या यूपी पीईटी की हो या फिर दोस्तों पुलिस का कोई सा भी एग्जाम हो, बाकी सभी परीक्षा है। तो दोस्तों क्योंकि जो जीके होती है वो आपके दोस्तों सभी एग्जाम में पूछी जाती है, तो ये सेशन दोस्तों आपके सभी एग्जाम के लिए, उत्तर प्रदेश की होने वाली सभी परीक्षाओं के लिए क्या है दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। एंड आगे दोस्तों आप सभी लोग अगर चाहते हैं कि iPaper Classes को किसी भी तरीके से फॉलो करना तो आप कर सकते हैं। आपके पास में दोस्तों दो या तीन ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप चाहें दोस्तों टेलीग्राम के लिए हमें पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, वो टेलीग्राम पर मिलेगी, आप इस पर जाके ज्वाइन कर लीजिए। और किसी भी तरीके का दोस्तों कोई सजेशन देना है तो आपके पास में दोस्तों दो ऑप्शन है, चाहो तो आप इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है भाई, आपके लिए दोस्तों पर्सनल कोई मतलब इस तरीके की कोई बात है तो आपको बता सकते हैं। बाकी कोई सजेशन हो या फिर राय देनी हो, एडवाइस देनी हो, कुछ भी, और कोई अगर दोस्तों किसी तरीके का मेल करना हो तो आप सभी लोग इसको फॉलो कर सकते हैं। तो आपके लिए दोस्तों ये ऑप्शन अवेलेबल करा दिए गए हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के और iPaper Classes के द्वारा। तो ये फाइनली दोस्तों सब जगह अवेलेबल है, बाकी आप सभी लोगों के सामने स्क्रीन पर है। तो चलिए दोस्तों हम टाइम इधर उधर नहीं करते, सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन आ चुका है, तो आप मुझे फास्ट लिस्ट के आंसर कमेंट करते रहें और आप मुझे लास्ट में बताएंगे कि आपके कितने में से कितने क्वेश्चन बन पाए हैं। ठीक है भाई, बिल्कुल। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर यह लिखा हुआ है दोस्तों, in India thirteen January celebrated as. जो तीस जनवरी होता है दोस्तों उसको हम किस रूप में सेलिब्रेट करते हैं, आप मुझे बताओगे फास्ट के सर इसका आंसर ये बन सकता है। ठीक है, तो ये दोस्तों आपकी स्क्रीन पर option A B C D करके लिखे हैं, फादर डे, मार्टियर डे, या फिर दोस्तों आपका क्या कौन सा टीचर डे या फिर मदर्स डे।
तो 30 जनवरी आप सभी लोगों को पता हो दोस्तों क्या हुआ था। 30 जनवरी को दोस्तों नाथूराम गोडसे ने एम के गांधी दोस्तों जो आपके राष्ट्रपिता थे उनको दोस्तों गोली मारी थी। वो किसने मारी थी दोस्तों? नाथूराम गोडसे ने, और वो 30 जनवरी को मारी थी दोस्तों, 30 जनवरी 1948 को, ठीक है भाई। तो ये दोस्तों आपका कौन सा डे हो गया है? आपका हो गया शहीद दिवस। तो 30 जनवरी को हम दोस्तों कौन सा डे मनाते हैं? शहीद दिवस मनाते हैं। एम के गांधी से रिलेटेड दोस्तों मैं आपसे दो तीन क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, अगर आप सभी लोगों को पता है तो आप मुझे बताएंगे, ठीक है। इनका दोस्तों यानी कि डीओबी क्या है आपको बताना है मेरे को, डीओबी क्या है, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। और दोस्तों जो हम क्या मनाते हैं, प्रवासी डे मनाते हैं, प्रवासी दिवस, तो वो दोस्तों कब मनाते हैं एक बार ये बता देंगे आप सभी लोग। और पहला दोस्तों जो इन्होंने सत्याग्रह चलाया था उसका दोस्तों आपको मुझे बताना है कि वो कौन सी डेट को चलाया था। ये सारी डेट्स मैंने आपसे पूछी हुई है, ठीक है। आप मुझे बताएंगे फास्ट के सर इनका आंसर ये है। तो फाइनली दोस्तों इसका जो आंसर ऑप्शन नंबर बी है वो है दोस्तों आपका शहीद दिवस, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन में पूछा हुआ है, बिल्कुल भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और आपने हर एग्जाम में देख भी रखा होगा। मधुबनी पेंटिंग, मधुबनी जो कला है दोस्तों वो कहाँ के लिए और किस चीज के लिए फेमस है, आप मुझे बताओ फास्ट के सर इसका आंसर ये बन सकता है। आपकी स्क्रीन पर चार ऑप्शन है भाई बच्चों, ठीक है भाई। तो चार ऑप्शन को रीड आउट करो और मुझे इसका आंसर फास्टली आप कमेंट कर देंगे सर इसका आंसर ये है। मधुबनी जो पेंटिंग है वो किस चीज के लिए फेमस है? ये दोस्तों एक चित्रकारी होती है, ठीक है, चित्रकला के तौर पे होती है और रंगोली होती है दोस्तों, अगर देखा तो रंगोली टाइप की होती है। और ये दोस्तों पहले जो होती थी केवल रंगोली टाइप के दोस्तों किसी भी एक फ्रेम पर दोस्तों इसको सजाया जाता था, बट अब जो है ना दोस्तों इसका एक नया मॉडर्न आ गया। और ये मॉडर्न दोस्तों क्या है, इसको दोस्तों पहले तो आप वॉल पे करते थे, अब दोस्तों ये आपके कितने पाने पे लिए, क्लॉथ्स पे भी दोस्तों इसका अवेलेबल करा दिया गया, यानी कपड़ों पे भी आने लगी गई है, ठीक है। तो फाइनली दोस्तों तंजोर की, मिथिला की, हैदराबाद या भुवनेश्वर की है। ये दोस्तों मिथिला बिहार में जो है दोस्तों स्थित है मिथिला, और इसी में दोस्तों ये फेमस है मधुबनी पेंटिंग। और ये दोस्तों चित्रकला या रंगोली टाइप की होती है, मैं आपको बता दूं, ठीक है भाई। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं, और ये पूछा हुआ भी है हर एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं दोस्तों, हम आगे देख पा रहे हैं क्या लिखा हुआ है। Question number third, question number third बहुत फेमस है आपके लिए। क्यों है फेमस दोस्तों? हाल ही फिलहाल में संसद भवन का भी निर्माण हुआ है, तो उसी को रिगार्डिंग दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश की कुल कितनी लोकसभा संसदीय क्षेत्र हैं? अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश से कुल कितनी लोकसभा सीटें हैं, तो आप बताएंगे सर चौसठ, पिछहत्तर, अस्सी और या सत्तर। पिछहत्तर तो दोस्तों आपके कितने डिस्ट्रिक्ट है, मैं आपको बता दूं यूपी में डिस्ट्रिक्टों की संख्या दोस्तों 75 है। अगर राज्यसभा की सीट पूछी जाए तो आपको मुझे बताना है कि राज्यसभा की सीटें कितनी है भाई, आप मुझे बताओगे। सबसे ज्यादा सीटें भी राज्यसभा की उत्तर प्रदेश से ही है, और लोकसभा की सीटें दोस्तों आपकी बनती है अस्सी। कितनी है दोस्तों? एट्टी है, ठीक है, बिल्कुल सर। तो उत्तर प्रदेश से लोकसभा की अस्सी सीट है, पिछहत्तर डिस्ट्रिक्ट है, और बिल्कुल भाई राज्यसभा की सीटें कितनी आप मुझे बता देंगे सर इतनी सीटें हैं। और नगर निगम की बात करिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कितने नगर निगम है? क्योंकि हाल ही फिलहाल में दोस्तों आपके क्या हुए थे, चुनाव हुए थे, तो उसमें दोस्तों सत्रह उत्तर प्रदेश में नगर निगम है, और जिसको आपको पता लग गया होगा दोस्तों सत्रह के सत्रह नगर निगम में दोस्तों बीजेपी ने अपना परचम लहराया था। तो इसी के रिगार्डिंग दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, बिल्कुल। तो आप मुझे बताएंगे दोस्तों कि उत्तर प्रदेश में राज्यसभा से कितनी सीटें हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चार।
ये सेशन थोड़ा सा रिकॉर्डिंग इसलिए कर रखा है दोस्तों क्योंकि अभी स्टार्टिंग है और काफी सारे स्टूडेंट कहते हैं कि सर रिकॉर्डेड सेशन प्रोवाइड कराएँगे तो उसमें हमारा टाइम बच जाता है बस। बिल्कुल भाई, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, बाकी अगर लाइव चाहेंगे तो आप सभी लोग लाइव के लिए हमें बता सकते हैं, तो मैं इसको या तो मॉर्निंग में रख लूंगा सेशन को या फिर दोस्तों आपका इवनिंग में। आप अपने अकॉर्डिंग बता देना भाई किस टाइम रखना है, बस कौन से मतलब एक टाइम पे रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, which of the place is famous for the its metal work art and colour enamelling and in sorry intricate और एंग्रीवियंस जो भी होता है भैया, इंट्रिकेट एंग्रीवियंस यानी कि जटिल नक्काशी के लिए फेमस है, ठीक है भाई, जो भी है। तो क्वेश्चन दोस्तों आपका मैं इसको अच्छे तरीके से पढ़ने की फिर कोशिश करता हूँ। इनमें से कौन से स्थान धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए फेमस है? तामचीनी, जटिल नक्काशी और धातु की कला। धातु की कला मतलब दोस्तों अगर आपसे पूछा कि मेटल से बनने वाली चीजें कौन कौन सी हैं और वो कहाँ, सॉरी कौन सा फेमस ऐसा प्लेस है उत्तर प्रदेश का, लखनऊ, वाराणसी, मुरादाबाद या फिर खुर्जा। जटिल नक्काशी भी करी जाती है वहीं से दोस्तों, ठीक है, और तामचीनी के लिए, यानी कि तामचीनी मतलब बोलते हैं दोस्तों इसको एज लाइक I think पीतल, ठीक है, पीतल। तो कौन सी नगरी फेमस है दोस्तों उत्तर प्रदेश की? उत्तर प्रदेश की दोस्तों आपकी है, इसमें से ऑप्शन नंबर दोस्तों कौन सा हो जाएगा? सर मुरादाबाद। मुरादाबाद दोस्तों आपके जो है ना पीतल के लिए फेमस है, मेटल से बनी हुई चीजों के लिए फेमस है, या फिर दोस्तों नक्काशी के लिए फेमस है। नक्काशी किस टाइप की होती है दोस्तों? किसी भी मतलब एक मेटल पर कोई भी एक आकृति बनाना वो नक्काशी कहलाती है, ठीक है। तो ये चीजें दोस्तों आपको पता लगी, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगर मैं आपको बताऊं दोस्तों लखनऊ किसके लिए फेमस है, तो लखनऊ दोस्तों आपका होता है किसके लिए? चिकनकारी। चिकनकारी दोस्तों आपकी आती है क्या? चिकनकारी दोस्तों आती है साड़ियां, तो उसके लिए फेमस है दोस्तों आपका लखनऊ। लखनऊ को ही कहते हैं दोस्तों आपका नवाबों का शहर, ठीक है भाई, ये आपको पता होना बहुत जरूरी है। जैसे सपनों का शहर मुंबई है, इसी तरीके से नवाबों का शहर लखनऊ है, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं आगे दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं वाराणसी किस चीज के लिए फेमस है, तो वाराणसी दोस्तों हथकरघा रोग होता है दोस्तों, उसके लिए फेमस है। एज ए लाइक दोस्तों आपका चरखे से बनने वाली चीजें मैंने आपको एक एग्जाम्पल के भी पे बताया है। और खुर्जा किसके लिए फेमस है दोस्तों? खुर्जा आप मुझे बताओगे दोस्तों, खुर्जा सर इस चीज के लिए फेमस है। और साथ ही में दोस्तों आप सभी लोग मुझे बताएंगे कि कानपुर किस चीज के लिए फेमस है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे हुए हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। बरेली भी आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों फिफ्थ आपकी स्क्रीन पर, आप मुझे बताएंगे इसका क्या आंसर है, ठीक है। इनमें से कौन सी मतलब एक, बिल्कुल भाई ऑप्शन के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में एग्जिस्ट नहीं करता है? विश्वनाथ टेम्पल, अस्सी घाट, आगरा फोर्ट या फिर दोस्तों विक्टोरिया मेमोरियल। बहुत इजी क्वेश्चन आप बना पाएंगे अगर आपको पता है तो। विश्वनाथ टेम्पल, अस्सी घाट, आगरा का किला और विक्टोरिया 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 मेमोरियल, जिसकी दोस्तों स्थापना की गई थी रानी विक्टोरिया की शासन के टाइम पीरियड पे। तो रानी विक्टोरिया ने दोस्तों अपने शासन कर लिया था 25 साल पूरा होने के बाद में दोस्तों इन्होंने इसकी स्थापना की थी कलकत्ता में। कहां पर है दोस्तों? ये कलकत्ता में है, कैलकाटा, जिसको बोलते हैं दोस्तों विक्टोरिया मेमोरियल। रानी विक्टोरिया की शासन के टाइम पीरियड में उनके 25 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में।
ठीक है भाई, बिल्कुल। अगर आपसे पूछ लिया कि विक्टोरिया जो मेमोरियल है ये दोस्तों किस तरीके के मार्बल में बना हुआ है, तो ये व्हाइट कलर के मार्बल में दोस्तों इसका फॉर्मेशन किया गया है, मैं आपको बता दूँ। ठीक है बच्चों, जी सर यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। तो सफेद मार्बल से बना हुआ दोस्तों आपका विक्टोरिया मेमोरियल आपका दोस्तों कलकत्ता में स्थित है। ठीक है, और रानी विक्टोरिया की दोस्तों शासन कंप्लीट होने के कितने साल, 25 साल, उसके बाद में दोस्तों इसका फॉर्मेशन कराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 <clears throat> बताते रहे आप सभी लोग इनका आंसर मुझे फास्ट, और लास्ट में आप बता देंगे कि मेरे बीच में से सर इतने बने और जितने भी बने आप मुझे बताएँगे। अगला क्वेश्चन है, which of these not among main agency which are involve in storing huge quantity of a food grains. अच्छा, फूड ग्रेन्स की बात हो रही है उत्तर प्रदेश में, तो ऐसी इसमें से कौन सी मुख्य एजेंसी है जो नहीं है अनाज के भंडारण में उत्तर प्रदेश में शामिल है? ठीक है भाई, बताना जरा कौन सी है दोस्तों इसमें से। एफसीआई है क्या, food corporation of India, FDI है क्या, एफडीआई, ठीक है, और एस डब्ल्यू सी करके है कोई, और दोस्तों सी डब्ल्यू सी करके है। ठीक है, बिल्कुल। कौन सा इसमें से ऑप्शन नहीं है उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज के भंडारण में जो शामिल नहीं करती है दोस्तों? तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ये तो सही है भाई, एफडीआई फॉरेनर डेवलपमेंट इन्वेस्ट तो नहीं है भाई ये, और एस डब्ल्यू सी स्टेट करके कुछ होता है, और ऐसे ही दोस्तों आपका कौन सा इसमें से सेंट्रल वाला है, तो दोनों तो ये दोस्तों होंगे मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों। एफडीआई होता है फॉरेनर डेवलपमेंट इन्वेस्ट ऐसे कुछ करके होता है, तो एफडीआई नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये एफडीआई का मीन्स होता है दोस्तों मैं आपको बता दूँ, कोई भी दूसरी कंट्री की कंपनी है और वो कंपनी दोस्तों किसी अदर कंट्री में जाकर दोस्तों क्या कर रही है, एस्टेब्लिश कर रही है अपना दोस्तों प्रोडक्ट को सेल कर रही है, तो इस तरीके की दोस्तों इन्वेस्ट करना, वहाँ पे जाकर इन्वेस्ट करना किसी दूसरी कंट्री में, वो कहलाता है दोस्तों आपका एफडीआई। ठीक है, बिल्कुल सर, फॉरेनर डायरेक्ट इन्वेस्ट या फिर इस तरीके से फॉरेनर डायरेक्ट इन्वेस्ट। ठीक है, सेवन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है बच्चों, आप मुझे बताएँगे इसका क्या आंसर बन सकता है। इजी क्वेश्चन है, बट आपको बताना है कि लगभग कितनी संख्या है <clears throat> Uttar Pradesh की 2011 के अकॉर्डिंग। चलो मुझे एक्चुअली वैल्यू बताओ दोस्तों, जो हकीकत में वैल्यू है, ऐसे करके है ना 199 कुछ करके है, तो आप मुझे बताओ दोस्तों 19 करोड़ अप्रोक्सीमेट दोस्तों, ये आपको मैं आपको बताऊँ इसका क्वेश्चन का आंसर जो है लगभग लगभग दोस्तों आपके 20 करोड़ के आसपास है, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बट आपको मुझे बतानी एक्चुअली में क्या है भाई, एक्चुअली में क्या है, मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दे दिया, 199 कुछ करके होती है, तो आप मुझे बताओ वो है क्या हकीकत में। तो ऑप्शन नंबर इसका आंसर है। बट आपसे ये तो दोस्तों ने क्वेश्चन पूछ लिया, अच्छी बात है, ये भी पूछ लेते हैं ये, क्योंकि दोस्तों आपका यूपी पुलिस के एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है, इसलिए मैं आपसे पूछना चाह रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है, आप मुझे बताएँगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन सकता है। और वेट अ सेकंड, हल्का सा दोस्तों मेरे को स्क्रॉल करना पड़ेगा, मेरे को ऐसे लग रहा है, ठीक है, बिल्कुल हो गया है। तो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, मैं इसको दोस्तों सारे जितने भी गुरु हैं उनकी ट्रिक भी बता दूँगा आपको, और आप कर पाएँगे अपने अकॉर्डिंग तैयार। ठीक है, पहले आप इसका मुझे आंसर कमेंट करिए, बाकी मैं ट्रिक ले देता हूँ।
ठीक है, बिल्कुल N double A R A नारा, इस तरीके से मैंने इसको दोस्तों खुद ही बना रखा है, एच एच करके लिख सकता हूँ, ठीक है ना भाई। पाँच और चार तीन आठ हो गए, ठीक है ना। फिर बाद में बच्चे दोस्तों टेक बहादुर और गुरु गोविंद सिंह, जी जी करके लिख देता हूँ, जी गुरु गोविंद सिंह, ठीक है भाई, यहाँ पे जी लिख देता हूँ, ठीक है। एन बोले तो दोस्तों गुरु नानक देव। अगले वाले दोस्तों कौन से आप मुझे बताएंगे, और इससे अगले कौन से है तो गुरु अंगद है, गुरु अर्जुन है, गुरु रामदास है, ठीक है। इसी तरीके से दोस्तों गुरु करके कोई है, ये भी कंफर्म नहीं आ रहा मेरे को, गुरु अमरदास है, अमरदास और ऐसे कुछ करके इनमें से देख लेंगे आप, ठीक है। और फिर दोस्तों हरगोविंद है, और ऐसे दोस्तों आपके ये दस के दस गुरु मैंने आपकी स्क्रीन पर लिख दिया। ट्रिक मेरे को याद है, देख रहे हो दोस्तों कितनी अच्छी बात है, ट्रिक मेरे को याद है, तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, तो गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, ठीक है, बिल्कुल। हर गोविंद, हर खुराना और ऐसे कुछ करके एक और हैं भाई, आप देख लेंगे। ऐसे दोस्तों गुरु नानक देव आपको तो पता है, गुरु अंगद है, गुरु अमरदास है, ऐसे कुछ करके, सॉरी गुरु अर्जुन और गुरु रामदास और एक अमरदास, इस तरीके से ये हैं भाई, आप सभी लोग देख लेंगे। बाकी कौन कौन से दो दस के दस के गुरु आप नारा ट्रिपल एच टी जी करके याद कर सकते हैं, नारा ट्रिपल एच ट्री जी, ठीक है भाई, बिल्कुल। तो गुरु तेग बहादुर दोस्तों ये आठवें नंबर के हैं, मैं आपको बता दूं ये पहले नंबर के हैं, ये दसवें नंबर के हैं, ठीक है। और गुरु अंगद और गुरु अर्जुन ये कंफर्म नहीं है बस थोड़ा सा इनका भाई, ठीक है भाई। तो इसमें से आपका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपका कौन सा, ऑप्शन नंबर डी। और इन्होंने दोस्तों खालसा पंथ की स्थापना करी थी, मैं आपको बता दूं खालसा पंथ की स्थापना दोस्तों इन्होंने ही की थी। बताना जरा कौन से टाइम पीरियड में करी थी भाई। Next question number nine, best question, हर एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है भाई। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या लिखा है कि वोटिंग जो करते हैं दोस्तों हम, और आपने भी कर रखी होगी, तो आप कहते हैं ना सर 18 से अबव वालों के लिए पहचान पत्र बन जाता है, तो ये दोस्तों पहले प्रावधान 21 वर्ष से ऊपर वालों के लिए था, तो इसको घटाकर 18 पर किया गया। तो कौन सा अमेंडमेंट आया था भाई, कौन सा दोस्तों बिल आया था जिसके अकॉर्डिंग किया गया था? तो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर चार ऑप्शन है, चारों के अकॉर्डिंग आप मुझे पहले इसका आंसर कमेंट करो कि सर इसका आंसर ये है, जल्दी से कमेंट करो कि सर इसका आंसर ये है। और बहुत बेस्ट आपके लिए दोस्तों क्लास तैयार करी गई है, ठीक है, मैं आपको बता दूं। और इसकी पीडीएफ मैंने आपको बता दिया दोस्तों कहां पे मिलेगी, iPaper Classes नाम से दोस्तों जो आपका टेलीग्राम ग्रुप है उस पर मिल जाएगी। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे या फिर दोस्तों आपका कौन सा 86 अमेंडमेंट 2002। 21 में दोस्तों आपका क्या हुआ था, आर्टिकल 21 का क्या है में शिक्षा को दोस्तों क्या किया गया था, ऐड किया गया था। और ये दोस्तों अमेंडमेंट ऑप्शन नंबर बी के अकॉर्डिंग हो गया। बट मैं आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बताऊं तो दोस्तों इकसठवें संविधान संशोधन 1989 के तहत दोस्तों 18 वर्ष से घटाकर उम्र 21 वर्ष कर दी गई थी, सॉरी 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी, ठीक है जी सर, ठीक है। तो फाइनली दोस्तों तिहत्तरवें और चौहत्तरवें में क्या हुआ था आपको मुझे बताना है कि सर इन दोनों वाले अमेंडमेंट में बिल्कुल भाई आप मुझे बता पाएंगे, ठीक है भाई। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोग भी कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है। अगर नहीं पता तो गूगल करो, मुझे इसका आंसर कमेंट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर टेन। अगर क्लासेस अच्छी लग रही है तो दोस्तों एक बार लाइक जरूर कर देंगे आप सभी लोग। बाकी दोस्तों आप सभी लोग शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में और सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये क्लासेस आपको डेली प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसका शेड्यूल दोस्तों आपको टेलीग्राम पर मिला करेगा डेली, और इंस्टा पर भी दोस्तों हम इसको अपलोड कराने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है भाई बच्चों। बिल्कुल क्या है क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, what is the standard meridian time of India? Bharat का मानक समय मेरिडियन जो टाइम है दोस्तों वो कौन सा है? 82 डिग्री 30 मिनट्स, 37 डिग्री, इस तरीके से ईस्ट है, लॉन्गिट्यूड है, लैटिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड है, फिर लॉन्गिट्यूड है। तो ये तो दोनों आपने कभी देखे भी नहीं होंगे भाई, 33, 37 या फिर 82। बताना जरा कौन सा है दोस्तों इसमें से ऑप्शन। मेरिडियन टाइम की बात कर रहा हूं दोस्तों, इलाहाबाद दोस्तों आपका जो एक राज्य है, सॉरी सिटी है उत्तर प्रदेश में दोस्तों इलाहाबाद, यानी कि जिसका नाम दोस्तों आज प्रयागराज है। और दोस्तों उसी में नैनी, नैनी जगह है, नैनी जगह, ठीक है ना। क्या है दोस्तों, एक नैनी जगह है, नैनी, बिल्कुल भाई। तो वहां पर दोस्तों ये जो है ना आपके ग्रीनविच टाइम वाली जो रेखा है दोस्तों वो वहीं से गुजर रही है। तो ये उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है, वो भी इलाहाबाद से, इलाहाबाद जिले से दोस्तों, डिस्ट्रिक्ट से। और वहां से दोस्तों उत्तर प्रदेश से होते हुए कौन कौन से आपके, मैं आपको बताऊं, राज्य में जाती है, तो उत्तर प्रदेश हो गया, फिर उसके नीचे दोस्तों आपका कौन सा एमपी हो गया, एमपी के बाद में दोस्तों कौन सा है मेरे अकॉर्डिंग है यहाँ की तरफ दोस्तों देखा है तो ओडिशा, ओडिशा हो गया दोस्तों। एंड उसके बाद में दोस्तों जाती है फिर किसमें, इधर की तरफ हो गया आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद में दोस्तों कौन सा है फिर, आ, बिल्कुल भाई यहीं तक ही सीमित है मेरे अकॉर्डिंग तो। बाकी दोस्तों अगर होगा तो आप मुझे बता देना कमेंट करके कि सर ये वाला भी आपने भूल गए थे। तो option number A eighty two point eighty two point eighty two degree thirty minutes east longitude, east longitude, ठीक है भाई। ये आपके एग्जाम में पूछा हुआ ईस्ट लॉन्गिट्यूड, इसको दोस्तों थोड़ा सा स्पेशल में याद करना जो मैं आपको बता रहा हूं। देशांतर है ईस्ट में, पूर्वी देशांतर, ठीक है बिल्कुल। आगे चलूं, नेक्स्ट इलेवन, ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आप मुझे बताएंगे कि इसमें से कौन सा दोस्तों आपका एक ट्रेडिशनल दोस्तों जो होता है डांस, बिल्कुल भाई उत्तर प्रदेश की राज्य की सॉरी पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानियां एवं गीत गाथा गीत का नृत्य नाटक है। घूमर, ये तो राजस्थान का है बच्चों, मेरे को पता है राजस्थान का है। कालबेलिया, पुलिकली और स्वांग। आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में दोस्तों आपके काफी सारे क्लासिकल एंड दोस्तों ट्रेडिशनल डांस हैं, ठीक है, सॉरी क्लासिकल, ठीक है। तो नौटंकी भी आपको पता होगा, छोरा करके नौटंकी भी हो गया दोस्तों, छोरा है और काफी सारे हैं। तो उसी के बीच में दोस्तों एक स्वांग होता है, वो स्वांग दोस्तों आपका किसका फॉर्मेट है? नौटंकी का ही फॉर्मेट है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा भाई आपको। घूमर आपको पता होगा राजस्थान का है, बहुत फेमस डांस है आपको, ठीक है ना भाई, बिल्कुल। तो उत्तर प्रदेश में दोस्तों आपका स्वांग जो है वो आपका इसी चीज के लिए है दोस्तों, आपके जो राज्य की पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानियों से रिलेटेड है, या फिर दोस्तों गाथा गीत का एक नृत्य नाटक है। कालबेलिया कहाँ का है आप मुझे बताओ दोस्तों, जो कालबेलिया है वो कौन से स्टेट का है? ठीक है, आगे चलूं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा हुआ ये भारत के रेस्पेक्ट में कुछ क्वेश्चन है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर है? अभी दोस्तों मैं कुछ ही दिन पहले क्लास कराई थी, उसमें दोस्तों आपका ये मैंने कराया था। केरल और दोस्तों आपका जो स्टेट है उसी में दोस्तों आपकी एक पहाड़ी है, अन्नामलाई की पहाड़ी है दोस्तों, उसी में सबसे ऊंची चोटी है वेस्टर्न घाट की, जिसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, अन्नामुड़ी, अन्नामुड़ी या फिर दोस्तों मीसी पुलीमाला, मसी नागुड़ी और वागमोन। तो इसमें से कोई सा भी ऑप्शन नहीं, अन्नामुड़ी दोस्तों इसका ऑप्शन है। और इसी में दोस्तों आपकी जो आपकी अन्नामलाई की पहाड़ी है उसमें दोस्तों आपके कार्डमम हिल्स भी हैं। कौन सी दोस्तों आपकी इलायची की पहाड़ियां, ठीक है, कौन सी दोस्तों इलायची की, ठीक है ना। तो केरल में दोस्तों ये आसपास का एरिया है। और अन्नामुड़ी दोस्तों पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों केरल में एक फेमस टेम्पल है, आप मुझे बताओगे कि वो फेमस टेम्पल जिसमें दोस्तों अभी हाल ही फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट में को लेकर दोस्तों उसमें मेल फीमेल में दोस्तों आ, केस चल रहा था कि उसमें एंटर नहीं कर सकते हैं, तो वो कौन सा टेम्पल है आप मुझे बताना जरा, बहुत फेमस टेम्पल है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या लिखा है? उत्तर प्रदेश का एक ऐसा छोटा सा शहर है जो अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तन के लिए जाना जाता है। लाल मिट्टी के बर्तन होते हैं दोस्तों, उसकी सजावट के लिए इसको जाना जाता है, वो कौन सा है दोस्तों आपको मुझे बताएंगे। बरेली, सूरमा आंखों में जो गिरते हैं उसके लिए फ़ेमस है, मेरठ खेल के सामान के लिए, और मेरठ में दोस्तों एक फेमस यूनिवर्सिटी बनी है स्पोर्ट्स की, उसका नाम बताओ फास्ट की सर ये नाम है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो हम आपसे पूछ रहा हूँ ना ओरली काफी सारे हो जाते हैं, करने तो दोस्तों बीस क्वेश्चन है, पर अपने में अगर ओरली बात कर लिया तो पचास क्वेश्चन कर लेते हैं हम ऐसे करते करते। फिरोजाबाद दोस्तों गिलास के लिए फेमस है, या फिर दोस्तों आपके बैंगल्स के लिए फेमस है, ठीक है भाई, बैंगल्स के लिए फेमस है ये भी। और चुनार है दोस्तों इसका आंसर, उत्तर प्रदेश का एक ऐसा सिटी है दोस्तों जो चुनार है वो लाल मिट्टी के बर्तनों के लिए फेमस है। कौन सा है दोस्तों? चुनार, याद रहे, ठीक है। आगे चलता हूं, फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपकी स्क्रीन पर है, आप मुझे बताएंगे इसका क्या आंसर है। यूपी के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? चलो ये तो हो गया सिरेमिक सिटी, आपसे पूछ लिया जाए कि ताज सिटी कौन सा है, ठीक है, ताज सिटी कौन सा है भाई आप मुझे बताएंगे। सपनों का शहर ड्रीम सिटी किसको कहते हैं, ठीक है, सपनों का सिटी कौन सा है, ठीक है, बिल्कुल मैं भारत से रिलेटेड कर रहा हूँ, मैं बाहर नहीं जा रहा भाई, आउट ऑफ कंट्री नहीं जा रहा हूँ, ठीक है भाई। तो बिल्कुल सिरेमिक सिटी किसके लिए फेमस है, सिटी ऑफ ताज किसके लिए फेमस है, ये ताज के लिए है। और ताज दोस्तों कौन सा आपकी आगरा है, ठीक है, आगरा। और सपनों का शहर दोस्तों आपका है कौन सा, मुंबई, ठीक है, बिल्कुल सर। ऐसे दोस्तों सिरेमिक सिटी के नाम से जो फेमस है वो है दोस्तों इसमें से कौन सा, लखनऊ, मुरादाबाद, प्रयागराज या फिर दोस्तों Khurja. Option number D Khurja है दोस्तों, खुर्जा जो सिरेमिक सिटी के लिए फेमस है। इसको कहते हैं हम दोस्तों संगम सिटी। कौन सा दोस्तों आपका, संगम सिटी। और लखनऊ को कहते हैं दोस्तों आपका किसका सिटी, उत्तर प्रदेश की कैपिटल। और साथ ही में दोस्तों चिकनकारी के लिए फेमस है, जो मैंने आपको अभी बताया चिकनकारी के लिए फेमस है, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों नवाबों का शहर भी इसी को कहते हैं, नवाबों का शहर जी, शहर सॉरी, ठीक है बच्चों, बिल्कुल सर। तो बहुत सारी चीजें होती है दोस्तों, अगर मैं ओरली बताने की कोशिश करूँ, बड़ा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा, ये सब चीजें दोस्तों लखनऊ में ही है आपके, ठीक है, बिल्कुल। और पैरा बैडमिंटन अकेडमी की स्थापना दोस्तों भारत के किस राज्य में की गई है, वो भी दोस्तों यहीं पे की गई है, पैरा बैडमिंटन अकेडमी, ठीक है। आगे चलूं, नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। दुम पुख्त उत्तर प्रदेश में एक लोकप्रिय प्रक्रिया है, दुम पुख्त is a popular process in Uttar Pradesh. किस टाइम पे दोस्तों इसको यूज करा जाता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम से पूछा हुआ है। ये दोस्तों आपका फॉरेस्ट गार्ड का जो पेपर हुआ था ना, मैं आपको बता दूं 2000 शायद 21 और 22 में से कोई सा एक करके था, उसमें से क्वेश्चन पूछा हुआ है आपका ये दुम पुख्त। अब आपने पढ़ा ही नहीं होगा दुम पुख्त होता क्या है, तो आप क्या लगाएंगे इसका, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। दुम पुख्त दोस्तों होता है क्या, एक फूड को प्रिपेयर करने की एक टेक्निक है, उसको कहते हैं हम दुम पुख्त। और वो भी दोस्तों किस टाइप का हो, मांसाहारी हो। मांसाहारी दोस्तों होता है, उसको तैयार करने की एक विधि है, उसको कहते हैं हम दोस्तों कौन सी प्रक्रिया उत्तर प्रदेश की होती है दोस्तों, फूड को, व्यंजन को पकाने की विधि है दुम पुख्त, ठीक है। अलग टाइप का क्वेश्चन है बट जबरदस्त क्वेश्चन है आपको, ठीक है, बिल्कुल सर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आप मुझे बताएंगे इसका क्या आंसर है। फाइनली लास्ट में आप मुझे कमेंट कर देंगे कि सर मेरे इतने में से इतने क्वेश्चन सही हो पाए हैं, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा है? 2011 की दोस्तों जनगणना होनी थी, सॉरी 2021 की होनी थी, वो दोस्तों अभी थोड़ा सा डिले हो गई थी, तो कुछ स्टेट में हो चुकी है और कुछ स्टेट में भी बाकी है, तो धीरे धीरे दोस्तों सभी स्टेट में हो जाएगी फाइनली। तो फिर दोस्तों इसका सेंसस डाटा प्रोवाइड करा देगा। तो आज तेईस चल रहा है, तो कुछ स्टेट में हो चुकी है, कुछ स्टेट दोस्तों अभी बाकी है। तो मैं भी दोस्तों अभी गवर्नमेंट I think app के थ्रू भी इसको कराने वाली है। तो कौन सा इसमें से ऑप्शन है दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश का सबसे अगर देखा जाए तो लिटरेट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, मोस्ट लिटरेट? तो गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, जौनपुर, बताएंगे आप सभी।
आपको मैं बताऊँ दोस्तों, इसमें से आपका नंबर वन पे दोस्तों जो है इन्हीं ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाना चाहूँ तो मैं, ठीक है, बिल्कुल भाई। तो सबसे पहले दोस्तों, सबसे पहले आपका गौतम बुद्ध नगर, गौतम बी एन लिख देता हूँ, जी बी एन करके, गौतम बुद्ध नगर। दूसरे नंबर पे दोस्तों आपका कानपुर, ठीक है, बिल्कुल भाई। और थर्ड नंबर पे दोस्तों आपका गौतम बुद्ध नगर कानपुर है, और इसी में से दोस्तों आपका हो जाएगा कौन सा था भाई, गौतम बुद्ध नगर कानपुर, और हाँ इनमें से और कोई सा नहीं है, तो सेकंड नंबर पे दोस्तों आपका ये है। और लखनऊ, जौनपुर और गाजियाबाद का मेरे को इतना आइडिया नहीं है कौन कौन से नंबर पे है। तो पहले पे दोस्तों गौतम बुद्ध नगर, दूसरे पे आपका कानपुर है, ठीक है। बट इनके ऑप्शन के अकॉर्डिंग पहले नंबर पे दोस्तों यहाँ पे ये हो जाएगा, इन्हीं ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है। आगे चलता हूँ। तो चलिए दोस्तों, फाइनली मैंने 16 क्वेश्चन आपके लिए ले रखे थे। आप मुझे बताएंगे कि सर मेरे 16 में से इतने बन पाए हैं क्वेश्चन, और क्लास किस तरीके की लगी आप मुझे बताएंगे कि सर क्लास का फीडबैक जरूर देना कि सर इस तरीके की क्लास थी, और आप अपनी एडवाइस दे सकते हैं हमें किसी भी तरीके से, ठीक है, अगर आपको लग रहा है। बाकी दोस्तों सेशन को लाइक कर देंगे, साथ ही में दोस्तों आप सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, और डेली ये क्लासेस आपको मिलेगी, और इसका स्केड्यूल दोस्तों आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा टेलीग्राम पर। तो कितने क्वेश्चन आप बना पाए, 16 आउट ऑफ 15, 14, 13, 12, इस तरीके से आप मुझे बता देना भाई कि सर मेरे इतने बन पाए। तो पीडीएफ इसकी दोस्तों अवेलेबल हो जाएगी आपके लिए, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार और। जी बिल्कुल, यहाँ पर दोस्तों आपको पीडीएफ मिलेगी, और टेलीग्राम ग्रुप आपकी स्क्रीन पर दोस्तों मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, iPaper Classes के नाम से है, वहां पर दोस्तों आपको मिल जाएगी यहाँ पे, ठीक है बच्चों, बिल्कुल सर। बाकी कोई और क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है भाई बच्चों। तो फाइनली दोस्तों मैं सेशन को यहीं एंड कर रहा हूँ। तो I hope so अच्छा लगे होगा दोस्तों सेशन, तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करेंगे भाई।